पाकिस्तान के पिम इम्रान खान अपनी किसी न किसी हरकतों के चलते खबरों में वने रहते हैं कभी भारत को धमकी देने को लेकर तो कभी दूसरे देशों के सामने भीक मागने को लेकर और अब तो हद ही हो गई क्योंकि गूगल पर अगर भिखारी सर्च करोगे तो इमरान खान की तस्वीर पाऊगे जी हाँ गूगल पर भिखारी सर्च करने पर इमरान खान की तस्वीर सामने आ रही है जिसे लेकर वो सोशल मीडिया पर जम कर ट्रोल हो रही है दरसल भारत सिरकार द्वारा जम्मू कश्मीर में जैसे ही धारा 370 हटाई गई इमरान खान तरह तरह के बयान देने लगे और नए नए फैसले लेने लगे लेकिन उनको नहीं पटा था कि उनके जादतर फैसले उनकी खुद की आवाम को ही नुकसान पोचाएंगे और उनके हाथ में कटोरा आ जाएगा अब गूगल पर भिखारी सर्च करने पर भी इमरान खान की तस्वीरे और उनसे संबंदित खबरे आ रही हैं उनकी तस्वीरों पर लोग मोज भी ले रही हैं पहले वो फेस्बुक ट्वीटर जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर ट्रॉल होते थे और अब तो वो गूगल सर्च में भी ट्रॉल हो गए तो चलिए आपको दिखाते हैं कैसे लोगों ने इस बिखारी के मजे ले लिए ये पहला ट्वीट देखिए मनीश राय नामक यूजर लिखते हैं जब मांग सकते हैं तो क्यों कमाना दूसरा ट्वीट देखिए गोड अफ डेथ ने लिखा है जब हमने भिखारी सर्च किया तो इमरान खान नजर आए इस यूजर ने तो राजपाल यादव की ही फोटो लगा कर मोज ले ली और इस पर लिख दिया मेरे को सब आता है मैं एक्सपर्ट हूँ वीनी नामक यूजर ने तो हद कर दी इन्होंने पूरी दुनिया के नेताओं की फोटो लगा दी और इमरान खान को गधे पर बिठा दिया सक्सेस मंत्रा लिखती है जब मैंने भिखारी सर्च किया तो इमरान मिल गए तो देखा आपने भारत विरोधी अपने फैसलों की वज़े से पाकिस्तान के हाथ में कटोरा तो आही गया और अब ये कटोरा पूरी दुनिया में नजरा रहा है लेकिन इमरान खान कहा मानने वाले हैं वो इसी तरह अपनी फजीहत कराते रहेंगे और दुनिया में ट्रॉल होते रहेंगे तो आपको कैसी लगी है खबार? अपनी राय हमें कमेंट कर जरू बताईए साथी चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी जरू दबाईए